Welcome back to our YouTube channel Tech Guide Wasim. अगर आप Jammu kashmir से बिलोंग करते हो तो इस वीडियो में आपको दिखाएंगे कि आप अपना लेबर कार्ड जो है वो Online renew kaise करोगे। इस वीडियो में आपको step by step full process दिखाएंगे कि आप अपना Labour Card renew kaise करोगे और साथ में आपको ये भी दिखाएंगे कि आप जो है वो अपनी Online पेमेंट kaise करोगे जो कि आपके रिन्यूअल की फीस रहेगी। तो आपको आ जाना है अपने मोबाइल फ़ोन के ब्राउज़र पे। ब्राउज़र पे आने के बाद आपको सर्च करना होगा जेके बिल्डिंग। जेके बिल्डिंग सर्च करने के बाद यहाँ पे आपके सामने जेके building and other construction worker welfare board का ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगा। तो आपको ये ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट पे क्लिक करना है। मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से डायरेक्टली आ जाओगे साइट पे। उसके बाद आपको यहाँ पे जो अपना यूज़र नेम होगा वो आपका मोबाइल नंबर होगा और साथ में आपको यहाँ पे पासवर्ड फिल करना है। पासवर्ड फिल करने के बाद आपको यहाँ पे कैप्चा डालना है। कैप्चा डालने के बाद आपको लॉगिन कर देना है। और अगर आपको अपना जो यूज़र नेम है वो भूल गया है और जो पासवर्ड है वो भी भूल गया है तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है फॉरगेट पासवर्ड का, तो आपको फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको डालना होगा अपना मोबाइल नंबर जो कि आपको रजिस्टर होगा लेबर कार्ड के साथ। तो मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पे सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना ओटीपी वेरीफाई करना है। ओटीपी वेरीफाई करने के बाद आपके जो मोबाइल नंबर पे है आपका यूज़र नेम और पासवर्ड भेज दिया जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे लॉगिन कर देना है। लॉगिन करने के बाद
उसके बाद आपको रिन्यूअल एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। रिन्यूअल एप्लीकेशन पे क्लिक करने के बाद आपको गेट वर्कर इंफॉर्मेशन पे क्लिक करना है। गेट वर्कर इंफॉर्मेशन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी डिटेल आ जाएगी। उसके बाद आपको यहाँ पे सबसे पहले अपना ई श्रम कार्ड नंबर डालना है और वो अपना ई श्रम कार्ड आपको अपडेट कर देना है। उसके बाद आपको दिखाएगा ई श्रम नंबर is successfully updated. उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको रिन्यूअल डेट डालनी है। उसके बाद आपको एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट अपलोड करना है। एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट अपलोड करने के बाद आपको वैलिडेट इंफॉर्मेशन पे क्लिक करना है। वैलिडेट इंफॉर्मेशन पे क्लिक करने के बाद आपको ओके पे क्लिक करना है। ओके पे क्लिक करने के बाद आपको दिखाएगा डाटा वैलिडेटेड सक्सेसफुली। उसके बाद आपको फ्रीज रिन्यूअल एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। फ्रीज रिन्यूअल एप्लीकेशन पे क्लिक करने के बाद आपको ओके कर देना। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, तो आपको यहाँ पे ओटीपी वैलिडेट क्लिक पे क्लिक करना है। ओटीपी वैलिडेट पे क्लिक करने के बाद आपका जो रिन्यूअल एप्लीकेशन है वो सबमिट सक्सेसफुली हो जाएगा। उसके बाद वेरिफिकेशन के बाद आपको यहाँ पे पेमेंट जो आपकी है वो जनरेट हो जाएगी। तो उसके बाद आपको अपनी पेमेंट जो है वो Online या ऑफलाइन पे कर देनी है। उसके बाद आपको यहाँ पे आप अपना रिन्यूअल एप्लीकेशन स्टेटस यहाँ चेक कर सकते हो। जैसे कि देख सकते हो यहाँ पे आपका जो एप्लीकेशन है वो फॉरवर्ड हो गया। तो ये थी मेरी आज की वीडियो, मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thank.